दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बेहतरीन से प्लान के। जैसे कि स्क्रीन पर आपने हमारा थंबनेल देखा होगा, इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे। और ये हमारा एक पेड यूजर थे, उन्होंने हमें कांटेक्ट किया था, तो उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ये हाउस क्रिएट किया है। पूरा मॉडल डिफाइन करेंगे। ये दोस्तों एक ऐसा प्लान है जिसमें आपको कार पार्किंग भी देखने को मिलेगी, साथ साथ सारे बेडरूम्स वगैरह डिटेल आपको देखने को मिलेगी। अगर आप हमारे प्लान्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारी website small house plan dot com पर ज़रूर विजिट करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वीडियो को पूरा डिस्कस करेंगे, इसको इसके लिए मैं आपको ले चलूंगा अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो ये देखिए दोस्तों, मैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर आ चुका हूं और यहाँ पर आपको पूरा प्रॉपर तरीके से ये मॉडल मैं डिफाइन करने वाला हूं। काफ़ी खूबसूरत प्लान है दोस्तों, 26 क्रॉस 41 में प्लान पूरा बना हुआ है, जो कि चारों तरफ से स्पेस है, चारों तरफ से ओपन एरिया है। इस वजह से ये पूरा प्लान मैंने क्रिएट किया है। देख सकते हैं, इस वजह से मैंने चारों तरफ से विंडो वगैरह लगा रखी, वेंटिलेशन के लिए भी चीज़ें बना रखी हैं। तो इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। पीछे से भी ये मॉडल देख सकते हैं, जिनका ये प्लान है उनकी दोस्तों पीछे भी जगह है, तो इस वजह से यहाँ पर उन्हें डोर वगैरह देना पड़ेगा। हालांकि उन्होंने बोला था मुझे क्लोज कर कर आप दीजिए, तो उन्हीं की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ये पूरा प्लान मैंने क्रिएट करके दिया है। ये दोस्तों कार पार्किंग आप दिख रही होगी, जो पोर्च टाइप का दिख रहा है, यही इनकी कार पार्किंग है। यहीं से ये कार पार्किंग करेंगे और ये पूरा मॉडल आज हम डिफाइन करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसका टॉप व्यू का। तो ऊपर से अगर आप देखेंगे तो आप ऐसा मॉडल देख पाएंगे, देख सकते हैं। ये दोस्तों स्टेयर्स है यहाँ पर, इसलिए मैंने गुमटी क्रिएट कर दी है जिससे आप ऊपर आ पाएंगे। चारों तरफ से साढ़े तीन फीट का बाउंड्री वॉल और बेहतरीन सा ग्रिल मैंने डिजाइन करके दिया है। बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो ये देखिए दोस्तों, पूरा इसका ग्राउंड फ्लोर प्रॉपर तरीके से मैं आपको दिखाना चाहूंगा। आप अगर बात करें टॉप व्यू की तो ऊपर से आपका घर ऐसा दिखेगा। जब सामने से आप प्रवेश करेंगे, घर में एंट्री करेंगे, तो यहाँ से आप एंट्री करेंगे। आप स्टेयर्स के माध्यम से सबसे पहले आपको दो पिलर मिल जाते हैं साइड में, देख सकते हैं। इसके ऊपर चारों तरफ बीम पड़ा हुआ है और बीम का दोस्तों हाइट मैं बता दूंगा, सात फीट का आपका ये पिलर है, लगभग डेढ़ फीट का ये आपका बीम पड़ा हुआ है, इसके ऊपर आपका छत बना हुआ है। इसके बाद आप पोर्च में जाते हैं तो आपको मेन डोर ये मिलता है, आपका इस मेन डोर से एंट्री होगी, लेकिन इधर आपका एक विंडो देखने को मिलता है, क्योंकि इधर आपका वेंटिलेशन के लिए मैंने इस बेडरूम को वेंटिलेट किया है, आप देख पा रहे होंगे। आप आगे जाएंगे, इस मेन डोर से एंट्री करेंगे तो आप अपने डाइनिंग हॉल में पहुंच जाएंगे और इसको भी वेंटिलेट किया है फ्रंट विंडो से और साइड विंडो विंडो से। इसके बाद इस गेस्ट रूम में आप इधर से एंट्री कर पाएंगे। इसके बाद इधर से आपकी स्टेयर्स गई हुई है, टर्न होकर वापस आएंगे। इसके बाद आप आगे जाते हैं तो ये आपका किचन एरिया देखने को मिल जाता है। इधर आपका एक लेट बाथ इधर बना है और इस कॉर्नर पर एक बेडरूम बना है। इस कॉर्नर वाले बेडरूम पे अटैच लेट एंड बाथ मैंने यहाँ पर दिया है। इसका पीछे आपका एक बेडरूम समझ लें या इनका पार्क के पीछे क्योंकि जगह है तो ऑलरेडी इसे ओपन रखेंगे और ये पीछे निकल जाएंगे। तो ये पूरा मॉडल आपको देखने को मिलेगा। फिर से मैं समझाना चाहूँगा आपको, ये आपका पोर्च, इससे एंट्री करेंगे मेन डोर से आप डाइनिंग हॉल में आ जाते हैं। इसके बाद इसी डाइनिंग हॉल से आप गेस्ट रूम को एक्सेस कर पाएंगे और इसके बाद ये आपकी स्टेयर्स है जिससे आप टर्न होकर वापस आएंगे। आगे बढ़ते हैं, गैलरी आपका साढ़े तीन फीट का है। इसमें आपका किचन जो कि प्रॉपर वेंटिलेट है, साइड से विंडो और फ्रंट से विंडो। ये आपके एक लेट बाथ और इस बेडरूम में अटैच लेट बाथ इधर से है। ये आपका एक बेडरूम समझ लें या जिस इनकी पीछे जगह है तो यहाँ से बाईपास हो जाएंगे। तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर बेहतरीन तरीके से मैं आपको और जूम कर देता हूँ जिससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू समझ में आ जाए। विंडो का डिजाइन आप समझ लें कैसा बना हुआ है। ये आप वॉल का टेक्सचर देख लें, बीम का डिजाइन देख लें। यहाँ पर ये मैंने लाइट वगैरह दोस्तों लगा रखी है प्रॉपर तरीके से, इधर ग्रिल भी लगा रखी है साइड में क्योंकि इनकी जगह है। तो ये पूरा प्लान 26 क्रॉस 41 में बना हुआ है। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो जैसा कि आपने देखा दोस्तों, साढ़े तीन फीट का बाउंड्री वॉल चारों तरफ, फ्रंट में ग्रिल यहाँ पर दिया है, देख सकते हैं। बहुत ही सिंपल और बेहतरीन सा ग्रिल आपको मैंने यहाँ पर बनाकर दिया है प्रॉपर तरीके से, आप देख पा रहे होंगे। ये आपका और छत, ये लगभग ये थोड़ा आपका स्टेप्स में छत बनाया है मैंने, जिससे आप प्रॉपर तरीके से समझ पाए। लास्ट फ्लोर साढ़े तीन फीट का बाउंड्री वॉल, ये गुमटी को मैंने ढक दिया है। तो ये ओवरऑल मॉडल आपका बनकर रेडी हो जाता है छब्बीस बाई इकतालीस फीट में। तो दोस्तों अगर आपको हमारा मॉडल पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक से जरूर कर दें। अगर आप हमारी Paid Services का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बताएं या डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर दिया है, आप हमें वहां पर कांटेक्ट कर सकते हैं। पूरे मॉडल्स को देखने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सारे मॉडल्स देखने को मिलेगा। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.
ओ पवन भैया,
आबो
राम राम।
राम राम, आओ
अब आ नहीं रहा यार, जा रहे।
आए।